नमस्कार दोस्तों मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ एक और न्यू फ्रेश वीडियो में तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं All New Upcoming Yamaha R15 Version 4 के बारे में आप मैंसे काफी सारे लोग यहाँ पर इस बाइक के Version 4 के लिए बेट कर रहे होंगे और Company जो है वो इस बाइक के Version 4 में आपको काफी अच्छे फीचर्स और काफी अच्छे लोग यहाँ पर प्रुवाइड करेगी तो आज की इस वीडियो में हम इस बाइक की सारी डिटेल्स की पर बात करेंगे तो आप इस वीडियो को अंतर तक जरूर से देखिएगा तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बात कर लेते हैं स्ट बाइक के मॉडल के बारे में इस बाइक का मॉडल आपको बिलकुल यम हा आरवन की जैसा ही देखने को मिलेगा इस बाइक में आपको फ्रंट में गोल्डन कलर के अपडाउन फोक्स और रियर में आपको मोनो सॉक सस्पेंशन देखने को मिलेंगे इस बाइक में आपको फ्रंट में फुली LED प्रोजेक्टर हेड लेंप रियर में LED टेल लेंप और Integator भी आपको LED में ही देखने को मिलेंगे इस bike में आपको fully digital meter console देखने को मिलेगा जिसमें आपको TMT display भी देखने को मिलेगी जिसमें आपको RPM meter, gear Integator clock, Bluetooth और first in the segment riding modes भी देखने को मिलेंगे और इस bike में अब आपको orange color के alloy wheel भी देखने को मिलेंगे जैसे कि आपको KTM RC बगेरा में देखने को मिलते हैं तो company यहाँ पर आपको इस bike में काफी अच्छे features और काफी अच्छा लोग यहाँ पर provide करेगी बात कर लेते हैं इस bike के engine के बारे में तो इसमें आपको देखने को मिलेगा 149.7cc का single cylinder 4 stock 4 bulb little bit cool A5 BS6 engine जो की generate करेगा 19.1bhp के aprox power और 14.5 newton meter के aprox torque तो यहाँ पर आपको इस bike में power और torque से में देखने को मिलेंगे बात कर लें braking के बारे में तो इस bike में आपको front में disc brake plus dual channel ABS और rear में भी disc brake देखने को मिलेगा बात कर लें mileage के बारे में तो इस bike से आपको 45 से लेकर 50 km तक का mileage देखने को मिल जाएगा बात कर लेते हैं इस bike की price के बारे में तो इस bike की price यहाँ पर 6 से 7,000 टूपीस तक increase होने वाली है और इस bike का सीधा competition यहाँ पर Pulsar RS200 और KTM RC200 से रहेगा और अगर आप लोग इस bike के old model को purchase करने की सोच रहे हैं तो आप लोग इस bike के new model के लिए wait कर सकती हैं बेकोज इस bike के new model में आपको काफी अच्छी features और काफी अच्छा लोग यहाँ पर company आपको provide करेगी बात करने इस bike की launch date के बारे में तो यह bike आपको फरवरी की end तास Indian market में देखने को मिल जाएगी तो इस bike के बारे में यही news मुझे आपसे share करनी थी अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इस वीडियो को like करके चैनल को subscribe कर लिजेगा हम मुलाकात होगी नेक वीडियो में तब तक के लिए सस्त रहिए मस्त रहिए रैट सिप जहन्द